प्रधानमंत्री ने आज नई दिल्ली में 5G सेवाओं की शुरुआत की, कहा देश में नए तकनीकी युग की शुरुआत। राष्ट्रपति ने कल नई दिल्ली में अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार किए प्रदान, आशा पारेख को दिया गया दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। प्रदेश में बुजुर्गों के लिए आगामी एक नवंबर से सियान हेल्पलाइन होगी शुरू, अकेले रहने वाले बुजुर्गों को मिलेगा आपात स्थिति में मदद। और छत्तीसगढ़ में भी अब दिल्ली मुंबई जैसे बड़े शहरों की तरह हाईटेक एटीसी टावर की हुई शुरुआत। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूं मनीष अहलूवालिया और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली में प्रगति मैदान में आयोजित एक कार्यक्रम में 5G सेवाओं की शुरुआत की। 5G तकनीक से इंटरनेट की गति तेज होगी, कवरेज का दायरा बढ़ेगा और संपर्क अधिक भरोसेमंद तरीके से किया जा सकेगा। इससे ऊर्जा, स्पेक्ट्रम और नेटवर्क की कुशलता भी बढ़ेगी। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने कहा कि सरकार डिजिटल इंडिया, स्टार्टअप इंडिया और मेक इन इंडिया जैसे अग्रणी कार्यक्रमों के जरिए डिजिटल कनेक्टिविटी को बढ़ावा दे रही है। 5G सेवाओं के उपलब्ध होने से नए कारोबार को शुरू करने, अतिरिक्त राजस्व प्राप्त करने और रोजगार के नए अवसर सृजित होने की संभावना भी है।
को 5G के तौर पर एक शानदार उपहार मिल रहा है। 5G देश के द्वार पर नए दौर की दस्तक लेके आया है। 5G अवसरों के अनंत आकाश की शुरुआत है। मैं प्रत्येक भारतवासी को इसके लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। साथियों, मैं गौरव से भरे इन क्षणों के साथ ही मुझे खुशी इस बात की भी है कि 5G की शुरुआत में ग्रामीण स्कूलों के बच्चे भी हमारे साथ सहभागी हैं।
इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने प्रगति मैदान में लगी एक प्रदर्शनी का अवलोकन भी किया। उन्होंने छठी भारतीय मोबाइल कांग्रेस का उद्घाटन भी किया, जिसकी शुरुआत 4 अक्टूबर से होने वाली है। इस कांग्रेस का विषय है नया डिजिटल विश्व। इससे प्रमुख चिंतकों, उद्यमी, नव प्रवर्तकों और सरकारी अधिकारियों को एक मंच पर आने का मौका मिलेगा ताकि वे डिजिटल तकनीक के अंगीकरण और प्रसार से उत्पन्न हो रहे अवसरों पर विमर्श कर सकें और इन्हें प्रदर्शित कर सकें। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कल नई दिल्ली में अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार प्रदान किए। तमिल फिल्म सोरारई पोटरू को सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार प्राप्त हुआ। Hindi film Tanhaji the unsung warrior को संपूर्ण मनोरंजन प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फिल्म का पुरस्कार मिला। अजय देवगन को इस फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया। सोरारे पोटरू के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार सूर्या को मिला और अपर्णा बाल मुरली को इस फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार प्रदान किया गया। इस कार्यक्रम में सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर, सूचना और प्रसारण राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन सहित अन्य गणमान्य व्यक्ति भी उपस्थित थे। वर्ष 2020 के लिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिग्गज अभिनेत्री आशा पारेख को दिया गया।
में पारंगत सुश्री आशा पारेख जी ने महज 10 वर्ष की उम्र में उन्नीस में बिमल रॉय की फिल्म से दुनिया में कदम रखा और सिनेमा की दुनिया में कदम रखने के बाद वे आधी सदी से अधिक समय तक अपने अभिनय से हम सबका दिल मोहती रही।
And the renowned actor and classical the news, Ms. Asha Parekh's contribution to the Hindi cinema is unparalleled and highly distinguished. She began her innings in 1952 with Bimal Roy's Ma, and then she continued to represent the myriad aspects of the Indian woman for half a century. Her journey as leading lady, remember, began with Dil De Ke Dekho in 1959 through milestones like Jab Pyar Kisi Se Hota Hai, Ghunghat, Bharosa, Teesri Manzil, Baharon Ke Sapne, Karwa, Chirag, Badan, Main Tulsi Tere Aangan Ki, and much, much more.
इस अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भारतीय सिनेमा में शानदार योगदान के लिए अभिनेत्री आशा पारेख की प्रशंसा की। उन्होंने कहा कि फिल्म और फिल्म निर्माता राष्ट्र निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि सिनेमा चित्रों के माध्यम से व्यक्त की गई कविता है जो सभी के लिए <clears throat> चमत्कार की तरह है और लोगों को इससे जीवंत तथा मानवीय एहसास होता है। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों ने पिछले कुछ वर्षों में उत्कृष्टता को मान्यता दी है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भेंट मुलाकात अभियान के तहत आज कबीरधाम जिले के पंडरिया विधानसभा क्षेत्र के ग्राम इंदौरी और फिर ग्राम कुकदूर में ग्रामीणों से भेंट मुलाकात करने पहुँचे। वहीं पंडरिया में विभिन्न सामाजिक और व्यापारिक संगठनों से भेंट मुलाकात कर उनसे संवाद भी उन्होंने किया। इस दौरान जिले के राइस मिलर्स एसोसिएशन ने मुख्यमंत्री की कस्टम मिलिंग को लेकर की गई पहल और उनके द्वारा दी गई रियायतों पर उनका आभार भी जताया। मुख्यमंत्री ने कृष्णकुंज क्षेत्र को बढ़ाकर उसे गार्डन बनाने की का कलेक्टर को सुझाव भी दिया। इस दौरान ग्राम बिनौरी के बीएससी उत्तीर्ण दिव्यांग युवक मानिकलाल चिलक के आग्रह पर उनके परिवार की आर्थिक स्थिति को देखते हुए व्यवसाय आरंभ करने के लिए दो लाख रुपए देने की स्वीकृति भी उन्होंने दी। गौरतलब है कि मुख्यमंत्री ने बीती चार मई से अपने प्रदेशव्यापी भेंट मुलाकात अभियान की शुरुआत की है। इस दौरान मुख्यमंत्री प्रदेश के सभी विधानसभा क्षेत्रों में जाकर आमजनों से सीधे संवाद कर रहे हैं। साथ ही सामाजिक और व्यापारिक संगठनों से भी मिलकर उनकी समस्याएँ और आवश्यकताओं से रूबरू हो रहे हैं। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस के अवसर पर बुजुर्गों के लिए बड़ी घोषणा की है। छत्तीसगढ़ में बुजुर्गों के लिए एक नवंबर यानी कि राज्य निर्माण दिवस से सियान हेल्पलाइन प्रारंभ की जाएगी। ये हेल्पलाइन ऐसे वृद्धजन जिनकी संतानें देश या विदेश के अन्य स्थानों पर कार्यरत हैं, उन्हें आपात स्थितियों में सहायता पहुँचाने में मदद करेगी। इस संबंध में मुख्यमंत्री ने मुख्य सचिव को निर्देश जारी कर पुलिस और समाज कल्याण विभाग से चर्चा कर हेल्पलाइन की व्यवस्था सुनिश्चित कराने को कहा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राष्ट्र निर्माण में योगदान देने वाले वृद्धजनों की समुचित देखभाल करना हमारा नैतिक दायित्व है। राज्य सरकार बुजुर्गों को हर संभव मदद के लिए प्रतिबद्ध है।
दरअसल आज के जो व्यस्ततम जीवन है और रोजी रोटी के तलाश में लोग दूसरे प्रदेश चले जा चले जाते हैं, दूसरे देश चले जाते हैं, वृद्ध माता पिता यहीं रहते हैं। तो ऐसे में उनकी देखभाल करना हमारी नैतिक ज़िम्मेदारी है और उसके लिए वृद्धजन हेल्पलाइन की शुरुआत की गई है।
उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ में वरिष्ठ नागरिकों के प्रति समाज में सम्मानजनक वातावरण, जीवन और संपत्ति की सुरक्षा, चिकित्सकीय देखभाल, आश्रय प्रदान करने तथा विधिक सुरक्षा के लिए व्यापक प्रबंध किए गए हैं। मुख्यमंत्री पेंशन योजना और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना के माध्यम से बुजुर्गों को पेंशन राशि प्रदान की जा रही है। निराश्रित बुजुर्गों को निःशुल्क आवास, भोजन, वस्त्र, चिकित्सा और पारिवारिक वातावरण प्रदान करने के लिए प्रदेश के तेईस जिलों में इकतीस वृद्धाश्रम भी संचालित किए जा रहे हैं। राज्य सरकार का प्रयास है कि प्रत्येक जिले में कम से कम एक वृद्धाश्रम संचालित हो ताकि निराश्रित बुजुर्गों को आश्रय मिल सके। छत्तीसगढ़ में भी अब दिल्ली और मुंबई जैसे बड़े शहरों की तरह हाईटेक एटीसी टावर की शुरुआत हो गई है। इसी के साथ रायपुर एयरपोर्ट इंटरनेशनल उड़ान भरने के लिए तैयार हो गया है। नए एटीसी टावर की मदद से बड़े विमानों की लैंडिंग और टेक ऑफ किए जा सकते हैं। अब जंबो विमान और <clears throat> सेना के कार्गो और फाइटर प्लेन भी रायपुर एयरपोर्ट पर लैंड कर सकते हैं। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ट्वीट करके बताया कि रायपुर के स्वामी विवेकानंद विमानतल में नए एटीसी टावर की शुरुआत हो गई है। यहां से अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें शुरू करने की दिशा में ये एक बड़ी उपलब्धि है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने भी अपने ट्वीट में कहा है कि एएआई अपने यात्रियों को सुरक्षित हवाई यात्रा प्रदान करने के लिए अपने हवाई अड्डों पर सभी सुविधाओं का लगातार विस्तार कर रहा है। इस विस्तार अभियान के अनुरूप रायपुर एयरपोर्ट पर नया एटीसी टावर स्थापित किया गया है।
एटीसी टावर रनवे और टर्मिनल बिल्डिंग के दक्षिण में 40 मीटर ऊँचा है। टावर नियंत्रकों को यहाँ से एक शानदार 360 डिग्री का व्यू मिलेगा, जो विमान संचालन और सुरक्षा को भी बढ़ाएगा। भारतीय जनता युवा मोर्चा के नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष रवि भगत ने कहा है कि जब कांग्रेस की सरकार सत्ता में आई थी, तब युवाओं को रोजगार मुहैया कराने और बेरोजगारी भत्ता शुरू करने का उन्होंने वायदा किया था, जो अब तक पूरा नहीं हुआ है। श्री भगत ने आज रायपुर में पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि अनियमित कर्मचारियों का अभी तक नियमितीकरण भी नहीं किया गया है।
कि जब छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के सरकार आई, ये कांग्रेस के सरकार हर जन घोषणा पत्र में विशेषकर छत्तीसगढ़ के युवा मन ला रोजगार दे के बात करिस। छत्तीसगढ़ के युवा मन ला रोजगार नहीं दे पाऊँ तो मतलब बेरोजगारी भत्ता दूँ कहिस, लेकिन दोनों वादा कहीं ना कहीं आज अधूरा है। तेकर कारण आज छत्तीसगढ़ के युवा हर अपने आप ला ठगा महसूस करत है, छत्तीसगढ़ के युवा हर आप अपने साथ धोखा हुआ महसूस करत है। छत्तीसगढ़ के युवा के भविष्य कहीं ना कहीं अंधकारमय है। आप सब जानत हो, बड़े बड़े होल्डिंग पोस्टर लगा के सम्माननीय छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी पाँच लाख नौकरी दे हूँ, ऐसा बड़े बड़े पोस्टर लगाइस। जब हमार नेता प्रतिपक्ष ये विषय ला उठाइन, जानकारी मांगिन, तो कितना इस इक्कीस हजार। इस प्रकार से छलावा के राजनीति भूपेश बघेल जी करत है।
श्री भगत ने कहा कि अब तो रेडी टू ईट फ़ूड निर्माण को भी निजी हाथों में दे दिया गया है। उन्होंने मांग की कि शासकीय विभागों में रिक्त पदों को जल्द भरा जाए। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जयंती के एक दिन पूर्व जिला प्रशासन ने साइकिल रैली का आयोजन किया। संसदीय सचिव विनोद सेवनलाल चंद्राकर ने साइकिल रैली को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। साइकिल रैली में जनप्रतिनिधि, प्रशासनिक अमला और बच्चे भी शामिल हुए। वहीं कलेक्टर नीलेश क्षीरसागर ने कहा कि प्रशासन शासकीय योजनाओं के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए इस तरह का आयोजन करता है। ये साइकिल रैली आयुष्मान भारत योजना का लाभ लेने के लिए लोगों को प्रेरित करने के लिए आयोजित की गई है।
महात्मा गांधी जी के जयंती के मौके पे जिला प्रशासन द्वारा बहुत आयोजन किए जा रहे हैं। जैसे अभी आयुष्मान भारत तथा डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना अंतर्गत साइकिल रैली का भी आयोजन किया गया था। इसमें सरकार की जो योजनाएँ चल रही है उसमें आयुष्मान भारत के साथ साथ डॉक्टर खूबचंद बघेल के अंतर्गत लोगों को जो भी सहायता मिल सकती है उसके बारे में जागरूक किया गया। जिले में आयुष्मान भारत के लगभग 99 परसेंट कार्ड बचे हैं, लेकिन कुछ वैयक्तिक कार्ड बनने बचे, परिवार के तो बने हैं, तो उसके बारे में भी लोगों को हमने जागरूक किया कि सभी परिवार के सभी सदस्यों का नाम आप इंदराज बिल्कुल करें।
महासमुंद शहर में आयोजित ये साइकिल रैली मलेरिया ऑफिस से शुरू होकर कलेक्टोरेट परिसर में समाप्त हुई।
इन दिनों प्रदेश में शारदीय नवरात्र के दौरान देवी मंदिरों और दुर्गा पंडालों में माता की विशेष आराधना की जा रही है। देवी मंदिरों में श्रद्धालु बड़ी संख्या में माता के दर्शन करने के लिए पहुँच रहे हैं। गरियाबंद के मां जतमई और घटारानी माता के मंदिर दरबार में भी रोज दूर दूर से श्रद्धालु दर्शन के लिए पहुँच रहे हैं। जंगल के बीच पहाड़ पर विराजित माता के दरबार में ज्योति कलश भी प्रज्वलित किए गए हैं। मां जतमई धाम में चार सौ तिरालीस ज्योति कलश प्रज्वलित किए गए हैं, तो वहीं माता घटारानी के मंदिर में तीन सौ उनतीस ज्योति कलश प्रज्वलित किए गए हैं। श्रद्धालुओं की बड़ी तादाद को देखते हुए मंदिर समिति और प्रशासन ने सुरक्षा, चिकित्सा सहित अन्य इंतजाम भी किए हैं। इसी तरह कोरिया जिले के भरतपुर स्थित चांग देवी मंदिर में भी माता के दर्शन के लिए लोग पहुँच रहे हैं। मंदिर के पुजारी ने बताया कि चांग माता का मंदिर चांग पखारे में विराजमान है। यहाँ भी अन्य देवी मंदिरों की भांति मनोकामना ज्योति कलश प्रज्वलित किए गए हैं। यहाँ दोनों नवरात्रों में मेला भी लगता है। यहाँ का शतचंडी अनुष्ठान भी विशेष महत्व रखता है। नवरात्रि के आखिर दिन जमारा विसर्जन में दूर दराज के श्रद्धालु शामिल होते हैं। यहाँ वन परंपरा के अनुसार देवी की पूजा अर्चना की जाती है। और अब कुछ खबरें जिलों से। कोंडागांव कलेक्टर दीपक सोनी ने कोकोड़ी में इथेनॉल प्लांट निर्माण कार्य का जायजा लेकर ग्रामीणों से चर्चा की। उन्होंने कहा कि प्रदेश का सबसे बड़ा इथेनॉल प्लांट जिले में स्थापित हो रहा है, जिससे जिले में के 60 से सत्तर हजार किसानों को फायदा मिलेगा। आज अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस है। इस मौके पर दुर्ग जिले में अनेक कार्यक्रम आयोजित किए गए। भिलाई में भी जिला पुलिस प्रशासन के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस वरिष्ठ जनों के बीच मनाया गया। अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस के अवसर पर भिलाई में जिला पुलिस अधीक्षक डॉक्टर अभिषेक पल्लव ने शहर के वरिष्ठ जनों को गुलाब का फूल भेंट कर सम्मानित कर उनका आशीर्वाद प्राप्त किया। कोरबा जिले में आयोजित बाईसवीं राज्य स्तरीय शालेय क्रीड़ा प्रतियोगिता में बिलासपुर संभाग ने ओवरऑल चैंपियनशिप का खिताब जीता है, तो वहीं एक सौ सत्तासी अंकों के साथ रायपुर संभाग ने दूसरा स्थान और एक सौ चौहत्तर अंकों के साथ दुर्ग संभाग ने तीसरा स्थान प्राप्त किया है। और इस बुलेटिन में इतना ही। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।